हेलो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग? तो भाई आज हमारे सामने खड़ी है Hero Splendor Xtec E twenty petrol वाली 2023 का टॉप मॉडल न्यू लॉन्च है। इसके बारे में सारे डिटेल्स की बात करेंगे, सारी वीडियो में पूरा का पूरा सब कुछ कवर करेंगे, इसका mileage, ex showroom, on road price और जो ये टॉप मॉडल है इसमें क्या क्या चेंजेस है ई ट्वेंटी पेट्रोल वेरिएंट में ये दी गई है। तो जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो भी बड़ा डिजिटल मिल जाता है इसमें, फुल्ली डिजिटल देखने के लिए। पूरी बातों को ध्यान से सुनना, वीडियो को देखना भाई। तो सबसे पहले भाइयों इसका मैं आपको मीटर दिखाता हूँ, चाबी लगा के इसका मीटर देखिएगा भाई, इस तरीके का फुल्ली डिजिटल यहाँ पे आपको मीटर दिख जाता है, पूरा चेंज है ये वाला माहौल। और फ्रंट की बात करेंगे, स्टिकर आपको इस तरीके का कुछ सिल्वर कलर में मिल जाता है और यहाँ पे एक एलईडी का ऑप्शन मिलता है जो पहले नहीं था, ये बढ़िया लग रहा है। यहाँ पे लुक्स काफ़ी चेंज हो गए हैं बाइक के। और यहाँ पे हीरो स्प्लेंडर प्लस की आपको मार्किंग देखने के लिए मिल जाती है, जो कि बहुत बढ़िया सेटअप है। और पूरा का पूरा यहाँ नीचे हेडलैम्प का जो भी सेटअप मिल रहा है आपके सामने है भाई, पूरा इस तरीके का देख सकते हैं। डिज़ाइन वही है सेम, बट पूरे लुक्स फ्रंट के थोड़े चेंज हो गए हैं जो बढ़िया लग रहे हैं देखने में। नीचे नंबर प्लेट की प्लेसमेंट और यहाँ साइड में आपको इंडिकेटर्स देखने के लिए मिल जाता है। जला के भी दिखाते हैं इनको आपको, जला के देखिएगा भाई किस तरीके के मिलते हैं। यहाँ पे इस तरीके के ये ब्लिंक करते हैं, बढ़िया है। इनकी शेप ये चेंज हो चुकी है, पहले इस वाले ऐसे नहीं आते थे, बार बार ब्लिंक करते थे, एक साथ वो आते थे। ग्लॉसी ब्लैक कलर के साथ मडगार्ड देखने के लिए मिल जाता है, पूरा का पूरा ग्लॉसी ब्लैक में ये वाला मिल जाता है। ऑप्शन बढ़िया है। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन यहाँ आपको मिलते हैं, पूरे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने के लिए मिल जाता है। ये रिफ्लेक्टर, ये तो चीज़ बहुत बढ़िया हो गई है। टायर के साइज़ की बात करेंगे तो यहाँ पे साठ सौ सोलह का इंच, सोलह इंच का व्हील मिल जाता है, जो कि आपको यहाँ पे ट्यूबलेस टायर मिलने वाला है। तो ये चीज़ बढ़िया है भाई, ट्यूबलेस टायर मिलता है अलॉय वाला, ये बढ़िया है। और इसका डिज़ाइनिंग भी बहुत ही बढ़िया वाली दी गई है। तो ये हो गई पूरी। तो इसमें ब्रेकिंग सिस्टम की बात करूं भाई, यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक देखने के लिए नहीं मिलता है, ना आगे ना पीछे, तो ये एक छोटी सी कमी है, वैसे हो सकता था। और यहाँ पे एसबीटी ब्रेकिंग सिस्टम यहाँ पे मिल जाएंगे, जो कि एक बहुत ज़्यादा बढ़िया चीज़ है, ये तो ठीक है। और भाई साहब इसके यहाँ पे लेग गार्ड को देखेंगे आप तो यहाँ पे ये सिल्वर क्रोम फिनिश में ये देखने के लिए मिल जाता है स्टील में, तो ठीक है, सपोर्टिव है, बढ़िया है, स्ट्रॉन्ग है, कमज़ोर तो नहीं है। तो इस तरीके की हमारी ये एक्सटेक है भाई। इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स भी हैं, जैसे कि यहाँ पे यूएसबी कनेक्टिविटी देखने के लिए मिल जाती है, फ़ोन आप इसमें चार्ज कर सकते हैं ईजिली, तो ये चीज़ बहुत बढ़िया है। वैसे तो आजकल सब में ही आ रही है चीज़। हॉर्न यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, पीपी सुना देता हूँ मैं आपको इसकी। तो भाई साहब अब थोड़ी सी इसके इंजन के बारे में और बात करते हैं। लुक्स तो आप देख ही रहे हो, पावरफुल बाइक है, वैसे तो कमज़ोर नहीं है। इंजन यहाँ आपको इस तरीके का देखने के लिए मिल जाता है। पावर की अगर मैं बात करूँ 7.9 बी की पावर और 8.05 एनएम का टोर्क आराम से आपको इस बाइक में देखने के लिए मिल जाता है, जो कि एक बहुत ज़्यादा बढ़िया चीज़ है। तो इंजन तो भाई इसका पावरफुल है, बढ़िया है, इंजन में कोई समस्या नहीं है, मुझे तो कोई कमी नहीं लगी। आप कमेंट में ज़रूर बताना। एफ वन की यहाँ बैजिंग मिल जाती है यहाँ पे आपको देखने के लिए, और पूरा का पूरा सेटअप इंजन का इस तरीके का दिया। तो बाइक में कुछ और भी चीज़ें मिलती हैं यहाँ पे हीरो, यहाँ पे देखो प्लेसिंग है यहाँ पे हीरो की, और यहाँ पे ब्लैक और इस तरीके का कुछ कलर आपको देखने के लिए मिल जाता है। गियर बॉक्स, इसमें सिर्फ चार गियर्स इसमें आपको मिलते हैं, यहाँ से आप गियर उतारना और पीछे से चढ़ाना कर सकते हैं, तो ये तो आपको सबको पता ही है। साइड स्टैंड इसमें बड़ा पुराने वाले है अभी, इसमें तो कोई चेंजिंग नहीं है। और गियर बॉक्स के जो ये लीवर है ना, इनमें भी थोड़ी चेंजिंग की जा सकती थी। एक सौ पैंसठ एन एम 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 का इसमें ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, ग्राउंड क्लियरेंस भी बढ़िया है। हीरो का लोगो थ्री डी में मिलता है, और ये ग्राफिक्स कुछ इस तरीके के देखने के लिए मिल जाते हैं। और एक चीज़ और, या ब्लू कलर देखो आप, ब्लू कलर भी इसमें अवेलेबल है, हाँ दिख रहा होगा आपको। तो ब्लू और ब्लैक दोनों इसमें आ रहे हैं, एक दो कलर और हैं वो भी मिल जाते हैं। टैंक कैपेसिटी 9.8 लीटर की टैंक कैपेसिटी इसमें आपको फ्यूल की मिल जाती है, जो कि बढ़िया है। तो इसमें भी कुछ लंबा चौड़ा तो कोई भाई सुधार मुझे लगा नहीं। सीट्स बढ़िया है, और सीट में ना एक चीज़ और देखोगे ना आप यहाँ पे, ये देखो थोड़ा सा इस तरीके डिज़ाइन है रेड कलर से से रिलेटेड समथिंग कुछ, तो ये भी ठीक है, बढ़िया लग रहा है। वैसे तो प्योर ब्लैक होता पूरा तब भी बढ़िया लगता। कुशनिंग भी ठीक ठाक है, बढ़िया चीज़ है। तो ये है भाई। और इसमें ना एक चीज़ और आपको अच्छे से मिल जाती है, इसमें आई थ्री एस की स्मार्ट टेक्नोलॉजी मिल जाती है, ये चीज़ बहुत बढ़िया है। मतलब आप अगर कहीं ट्रैफिक में खड़े ना, गाड़ी आप थोड़ी सी लंबी चलाएंगे, फिर कहीं ट्रैफिक में किसी रेड, रेड लाइट पे रोकते हैं, तो वहाँ पे आपको सेल्फ किक की ज़रूरत नहीं है, क्लच से ही काम हो जाता है। ये आई थ्री एस का ये। तो यही भाई साहब नीचे की ओर देखेंगे, यहाँ फुटरेस्ट देखने के लिए मिलता है, यहाँ पूरा का पूरा आपको चैन सेट कवर, ये चीज़ बढ़िया है। चैन सेट कवर भी वैसे पुराने वाली चीज़ है, इसमें कुछ नया सा तो मुझे लगा नहीं। और ये टायर है, और ये जो आपका गार्ड मिल रहा है ना यहाँ पे फुल्ली है एकदम, ये वाला जो गार्ड है अच्छे से कवर किया हुआ है, तो यहाँ पे मतलब लेडीज़ वगैरह बैठते हैं ना, साड़ी वाड़ी फंस जाती है, ये चीज़ बहुत बढ़िया है। और पीछे से देखेंगे तो इसका जो तो जो इसका भाई साहब ये ग्रैबर है, ये तो पुराने वाला ही है, इसमें तो कुछ मुझे नया लगा नहीं अभी तक, तो मतलब ठीक ही है वैसे तो, जैसे पहले आता था अभी भी वैसे ही है, स्ट्रॉन्ग है। पीछे यहाँ पे लाइट्स का भी डिज़ाइन वही है, और इंडिकेटर की प्लेसमेंट यहाँ पे बराबर में नीचे नंबर प्लेट की प्लेसमेंट आपको देखने के लिए मिलती है, नीचे रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है। तो भाई ये है हमारा पीछे का पूरा का पूरा प्रोफाइल बाइक का। तो ये तो इस तरीके का है, पर इसमें भाई मुझे जो कमी लगी है वो मैं आपको वैसे बता रहा हूँ धीरे धीरे, जो कमी तो नहीं है, जो चेंजिंग है वो बता रहा हूँ मैं बस आपको। टायर प्रोफाइल की बात करेंगे, यहाँ पे हम आपको सौ अस्सी सत्रह सत्रह इंच के टायर ट्यूबलेस मिलते हैं। तो एक सौ तीस एम एम का इसमें आपको यहाँ ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। और यहाँ पे भाई ये जो देख रहे हैं ना एग्जॉस्ट, इसमें मुझे लग रहा था इसके ऊपर एक कुछ लगा देते कवर वगैरह ठीक होता। हाइड्रोलिक पूरे के पूरे आपको सस्पेंशन देखने के लिए मिलते हैं पीछे के।
और बढ़िया है सारी चीज़ें तो, और मैं क्या बताऊँ भाई, बाइक तो मतलब सिमिलर अभी पहले वाली लग रही है। थोड़ा मीटर की बात भी करेंगे हम, स्विचेस की बात करेंगे। तो भाई साहब यहाँ पे आपको I three S के जो मैंने आपको बताया था बैजिंग वो मिल जाती है। अगर कहीं भी आप उसमें खड़े हैं, मतलब अगर आप न्यूट्रल कर देंगे गाड़ी ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी, स्टार्ट करनी हो क्लच दबा लेना तो स्टार्ट हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए बढ़िया है, मिल जाती है। यहाँ पे कुछ स्विचेस मिलते हैं इंडिकेटर के, ऊपर पासिंग का, नीचे हॉर्न का, और ये जो है हमारा मीटर का, मीटर का जो पूरा का पूरा कंसोल है ना भाई, यहाँ पे आपको ट्रिपिंग के लिए बटन्स मिल जाते हैं देखने के लिए। एक चीज़ और, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इसमें आपको देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। उसमें मतलब व्हाट्सएप अटेंड नहीं कर सकते, कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट एंड आप टेक्स्ट मैसेज अपने वहाँ से देख सकते हैं, अटेंड कर सकते हैं। ये चीज़ इसमें ठीक है, चेंजेस है, ये वाले चेंजेस मुझे लगे हैं बढ़िया है। सेल्फ और ऊपर मिल जाता है I three S का बटन आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो भाई साइड से पूरा का पूरा प्रोफाइल ऐसा है। फ्रंट से दिखाऊं अगर मैं आपको, ये एलईडी जो आप ब्लिंक कर रही है ना, मतलब जलने के बाद इस तरीके की लगती है, मगर ये जो ब्लिंक कर रही है अभी ब्लिंक नहीं करती है, सिर्फ मेरे कैमरे की वजह से आपको ऐसा दिख रहा है, वैसे परफेक्ट ये रेगुलर चलती है, ठीक है। तो पूरा पूरा नीचे का भी सेटअप आपको हेलोजन, वैसे एलईडी हो सकता था, ये चीज़ हो सकती तो थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़। तो भाई साहब इसमें आपको 2000 एम एम की लेंथ, 720 एम एम की विड्थ देखने के लिए मिल जाती है। वहीं अगर मैं इस बाइक की चौड़ाई की बात करूं तो इसमें आपको चौड़ाई, चौड़ाई नहीं भाई साहब सॉरी, इसकी हाइट, ठीक है भाई साहब, तो इसमें एक हज़ार बावन एम एम की इसमें हाइट देखने के लिए मिल जाएगी। मैंने गलती से बोल दिया था भाई वो, सॉरी उसके लिए। तो भाई साहब इस, इस तरीके के कलर्स आपको देखने के लिए मिल जाए, ये पूरा का पूरा चार्ट मिल जाता है इसमें आपको देख। तो भाई साहब इसके एक्स शोरूम के प्राइस की बात करेंगे, उनासी हज़ार आठ सौ इकसठ या बासठ रुपये इसका एक्स शोरूम का प्राइस है। तो और अपने आप एरिया के अकॉर्डिंग गूगल पे डा-, डाल के चेक कर लेना। तो ये हमारी छोटी सी एक वीडियो थी भाई, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे। और मैं इस तरीके की वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। पल्सर का तो भाई साहब बहुत खजाना है, एक कंपैरिजन वीडियो भी आपके लिए लाऊंगा अगर आप मुझे कमेंट में जाके बताओगे तो। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो भाई सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। मैं आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे इंटरेस्टिंग टाइप की वीडियोज़ आगे लाता रहूँगा। और अब मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। ओके।